हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका HYPER Rider Automobile YouTube channel में। और आज लेके आया हूँ भाई मैं आपके लिए Renault Kwid। Kwid की अगर हम बात करें तो भाई ये खड़ी गुड़गांव में शोरूम खरीदनी है, शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। शुरुआत करते हैं इसके डायमेंशन से। Three seven three one M M की इसकी लंबाई और वन फाइव सेवन नाइन की इसकी चौड़ाई। ओवरऑल लुक जैसे ये बदल दी गई है तो भाई proper S U V stance look देती है, जैसे हैरियर देती थी भाई अपनी सफारी देती थी। सबसे पहले स्टार्टिंग में बात करें तो ऊपर दे दिए इसके L E D D R Ls जो कि यहाँ है। वहीं इसके अंदर साइड टर्न इंडिकेटर भी दे दिए हैं जो कि एक ब्लिप की तरह जलते हैं। नीचे की तरफ बात करोगे तो लो बीम हाई बीम दोनों इसमें एलोजन देखने को मिल जाएंगे, दोनों साथ में दिखेंगे। साथ में ये climber मॉडल है वन पॉइंट ओ लीटर वाला, तो यहाँ आपको दिख जाएगा इसमें वाइट कलर की पट्टी, ये climber का ही है। शो कर देते हैं बीच में रेनो का लोगो, क्रोम की दोनों तरफ प्लेटिंग मिल जाएगी, ब्लैक कलर की ग्रिल, नीचे क्विड लिखा है। साथ में यहाँ पर आपको ग्रे कलर की एक इसकी स्किड प्लेट भी मिल जाएगी और साइड से इसका प्रॉपर ओवरऑल कुछ इस तरीके का क्विड का लुक आता है। और भाई लुक में तो ये 800 को घायल करती करती है। साइड में बात करेंगे तो क्लैडिंग इसमें भाई ज़रूर मिलेगी और अच्छी बात भी है। तो क्लैडिंग इसमें हम मिलेगी दोनों व्हील पे, लेकिन अब नीचे क्लैडिंग climber के अंदर नहीं दी। बात करते हैं टायर की, तो सबसे पहले हम टायर देख लेते हैं। तो टायर इसमें सी एट के मिलते हैं। टायर सेक्शन की बात करें one sixty five seventeen R चौदह, चौदह इसके चौदह इंच के अंदर अलॉय व्हील आते हैं जो कि कुछ इस तरीके से, और ये सेमी अलॉय है वो मैं आपको बताऊंगा। आगे की तरफ डिस्क ब्रेक मिल जाएगा, बीच में रेनो का लोगो। आज भी ये तीन पेज ही देते हैं अपने टायर के अंदर, ये अच्छी बात है। यहाँ से इन्होंने इंडिकेटर उठा के यहाँ लगा दिया climber में। बात करें इसकी तो वाइट कलर ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में इंडिकेटर यहाँ, climber की ब्रांडिंग आपको यहाँ दिख जाएगी, लेकिन डोर हैंडल आज भी बॉडी कलर नहीं देते, ब्लैक देते यहाँ भी और वहाँ भी। ये थोड़ी सी हमें ओशन ब्लू कलर की देखने को मिलती है। ए पिलर बॉडी कलर है, बी पिलर डार्क और सी पिलर बॉडी कलर देखने को मिल जाएगा। नीचे बात करें सेम चौदह इंच के पीछे सी एट के अलॉय व्हील मिल जाते हैं, लेकिन पीछे इसमें ड्रम ब्रेक और आगे की तरफ दिए डिस्क ब्रेक। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो वन एटी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस इसमें देखने को मिलेगी। अब आते हैं पीछे की तरफ, तो पीछे आपको कुछ इस तरीके का इसका पूरा लुक देखने को मिल जाएगा। जहाँ पर सबसे पहले बात करें साइड टर्न इंडिकेटर, ये इसका स्टॉप लैंप, ये बैक लैंप। मैं शीशे की बात करेंगे तो शीशे पे आपको भाई वाइपर वाशर डिफॉगर कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ हाई माउंट स्टॉप लैंप मिलेगा। एक छोटा सा स्पॉइलर जो भी बॉडी के अंदर है। एंटीना नॉर्मल वाला मिलता है, शार्क फिन नहीं है। आपको खरीदनी है रेनो एम जी रोड, ये इसका फ़ोन नंबर है, इस पर भी आप कॉल कर सकते हैं। साथ में रेनो की ब्रांडिंग, बीच में दे दिया कैमरा, क्विड का लोगो, रेनो वहाँ लिखा है। साथ में आप चाबी से ओपन कर सकते हैं। स्किड प्लेट वही ग्रे कलर की दे दी, दोनों तरफ दे दी इसके रिफ्लेक्टर, और ये कुछ इसकी इस तरीके से टेल लाइट देखने को मिल जाती है।
अब रूफ रेल भी भाई कंपनी ने ऐड कर दी है, जो कि लुक काफ़ी अच्छी देती है, लेकिन ये वर्किंग होती नहीं। तो ये सारी डिटेल हमें मिल गई। ये अंदर से ही ओपन होती है। फ्यूल इसकी कैपेसिटी की बात करें तो 35 लीटर की कैपेसिटी फ्यूल टैंक इसके अंदर आ जाती है। ये ब्लैक कलर और थोड़ा सा ब्लैक कलर का ये सारा सिस्टम हमें देखने को मिल जाता है। अंदर जाने से पहले बात करेंगे इसकी चाबी की। तो ये है भाई इसकी की, पीछे रेनो की लोगो कुछ इस तरीके से। ये फ्लैट है, इस पर कुछ नहीं है। दूसरी की है ये हमारे पास, इस पर भी रेनो क्रोम के अंदर है। लॉक अनलॉक दो बटन आपको यहाँ पर दिख जाते हैं। एक बार ओपन किया, बटन दबाया ओपन, 90 डिग्री हो जाती है भाई ये ओपन पूरी तरीके से। कुछ ये वाइट कलर का इसमें काम दे रखा तो वाइट कलर की ये पूरे स्ट्रेचेस दे दी, क्रोम का डोर हैंडल दे दिया इसमें, ग्रैब हैंडल, और यहाँ पर बोतल रखने की जगह, और ये दे दिया डॉक्यूमेंटेशन। आज भी यहाँ पर कुछ नहीं आता, ना स्पीकर और ना आपके ऊपर नीचे करने के लिए बटन। बात करेंगे इसकी सीट की। सीट में भाई येलो अपहोल्स्ट्री दे रखी है इसके साथ, ब्लैक के साथ और वाइट स्ट्रेचेस तो काफ़ी अच्छी लगती है। क्लाइंबर आपको प्रॉपर लिखा हुआ मिलता है। ये पूरी टेक्सचर डिजाइनिंग सीट काफ़ी अच्छी लग रही है, सॉफ्ट है। ये भी थाई सपोर्ट की बात करूँ, थाई सपोर्ट अच्छी लग रही है। अंदर बैठ के बात करता हूँ कि क्या क्या इसमें और फीचर हमें मिल जाते हैं क्विड के अंदर। और ये दोनों आज भी आपको यहीं मिलेंगे, ये बूट ओपन करने के लिए और ये इसका फ्यूल ओपन करने के लिए, दोनों चीज़। और यहाँ से ओपन होता है इसका सामने का हुड। इतने नीचे जाके इन्होंने दिया है हेडलाइट लेवलर, जो कि आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब आगे भाई हम गाड़ी के अंदर सबसे पहले आपको स्टेयरिंग दिखाऊं तो स्टेयरिंग इसमें आज भी ना टिल्ट होता ना टेलीस्कोपिक होता, कोई भी इसमें हमें देखने को नहीं मिलेगा लेदर रैपिंग ना फ्लैट बॉटम, हल्का सा दिया है लेकिन दिखता वैसा ही है। पियानो ब्लैक कलर की फिनिश दे दी, एयर बैग दे दिए जिसके अंदर दो एयर बैग देखने को मिलते हैं, हॉर्न यहाँ पर बीच में लोगो, ये फ़ोन उठाने और म्यूट करने के लिए, ये सोर्स जो आपकी ये डिस्प्ले है इसको चेंज करने के लिए होंगे। ये कुछ इस तरीके की इसकी बंद डिस्प्ले के अंदर हमें ये दिख जाती है। इसकी लगाता हूँ की और फिर बताता हूँ इसमें क्या क्या मिलता है भाई। रेनो ऊपर लिखा हुआ है, पहले यहाँ बात कर लें। ये मिलते हैं इसके ओ आर वी एम्स के कंट्रोल जो कि कुछ इस तरीके से एडजस्ट हो जाते हैं। तो अब लगाता हूँ की, और ये मैंने की लगा दी इसमें। ये एक फुल चीज़ इसने दिखाई कि भाई फुल स्वाइप एक इसने दे दिया कि भाई ये है, साथ में वहाँ पर रेनो लिखा आ गया। यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर क्या क्या मिलेगा, तो सबसे पहले देखते हैं। यहाँ पर आरपीएम मीटर मिल जाएगा। आवाज़ कम हो जा ब्रो, आवाज़ कर दी हमने बंद। तो ये मिल जाएगा आरपीएम लिखा हुआ, यहाँ पर आपको आरपीएम शो करेगा। यहाँ पर आपको फ्यूल लेवल शो करेगा, कितना इंजन टेम्परेचर यहाँ शो करता रहेगा। ये तीन चीज़ आपको यहाँ दिख रही है। हैंड ब्रेक के लिए ये है, ये आपकी सीट बेल्ट वार्निंग, और, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा।
हैं? आपकी आवाज़ कट रही है।
तो ये किसी का कनेक्ट हो गया भाई। ये कुछ इस तरीके का सारा चीज़ हमें दिखता है। यहाँ अगर हम बात करेंगे तो ऊपर रेनो लिखा हुआ है, यहाँ पर ये लिखा है टेम्परेचर, रेनो की ब्रांडिंग। नीचे की तरफ बात करोगे तो स्पीडोमीटर, ये आपको तो वो भाई किसी शोरूम में ये कनेक्ट था इसलिए। यहाँ हम बाकी देखेंगे तो ट्रिप ए ट्रिप बी ये सारी चीज़ें, यहाँ पर ये बटन दिया गया है जिसको आप चेंज करके किलोमीटर पर लीटर इसका इंस्टेंट निकाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ निकाल सकते हैं, कितना फ्यूल क्या एवरेज दे रही है। तो ये सारी चीज़ें इसमें range one, range two, fuel use, average, set tyre pressure, तो मतलब इसमें टी पी एम एस भी हमें मिल जाता है। मतलब एक हैचबैक सबसे छोटे सेगमेंट की गाड़ी में टी पी एम एस भी मिला है। यहाँ पर ये सारी चीज़, वहाँ पर आपका वाइपर कंट्रोल, यहाँ पर मिल जाएगा हेडलाइट कंट्रोल, ये मिल जाएगी आठ इंच की टच डिस्प्ले जो कि कुछ इस तरीके की है। इसमें मीडिया, फ़ोन, रेडियो सेटिंग में आएंगे तो भाई मेरे पास बताऊँ, मेरे पास भी क्विड कार ही है और आज तक ये बिल्कुल सेम है, खाली इंटरफेस चेंज हुआ है ये ऊपर वाला, बाकी ये अंदर का जो इंटरफेस है ना ये बिल्कुल डिटो कॉपी है आज तक। ये सारी चीज़ें ये ऊपर नीचे होंगे नहीं, ये होते नहीं, इनको करने के लिए ये करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें हमको यहाँ देखने को मिल जाती हैं। मीडिया में जाओगे तो आपको ये ऑक्सिल लग वो ये मिल जाएगा। फ़ोन में जाओगे तो ब्लूटूथ की लिस्टिंग मिल जाएगी। नाइट मोड आपकी नाइट मोड में चला जाएगा, बाकी आपको इस तरीके से आ जाएगा। रेडियो में जाओगे तो आपको रेडियो का सिस्टम खुल जाएगा। बस इसके अंदर ये features मिलते हैं। यहाँ से आप इसकी वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हो। ये सारी चीज़ें। अब आते हैं नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ आपको बता दूं, हैजार्ड स्विच, लॉक स्विच, ये उस साइड वाली मिरर और ये इस साइड वाला मिरर आपको देखने को मिल जाएगा। एसी की बात करोगे, नॉर्मल एसी जो कुछ इस तरीके से काम करता है। यहाँ बात करोगे एक 12 वोल्ट का पावर सॉकेट और यूएसबी कनेक्ट करने के लिए टाइप ए। यहाँ कुछ सामान रखने की जगह, साथ में यहाँ भी आप कुछ सामान रख सकते हो। यहाँ बात करेंगे फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स, और अगर रिवर्स करना है तो इस तरीके से उठा के और ये रिवर्स हो जाएगा। तो रिवर्स इस तरीके से लगता है। आपको दिखा दूं इसके अंदर कैमरा भी जुड़ गया है, तो ये दिया हमको कैमरा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्राइटनेस शो क्या करना है। ये कैमरे की क्वालिटी डिसेंट है भाई, आपका काम चला देगा। इस तरीके का कैमरा इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। ये हमने हटा दिया, थोड़ा सा लैग है, लगाने के एक दो सेकंड बाद आता है फिर जाता है। यहाँ कुछ सामान रखने की जगह, ये इसका हैंड ब्रेक, वही पुराने वाला हैंड ब्रेक देखने को मिलता है। ये सारी चीज़ें हो गई। यहाँ ऊपर बात करेंगे तो नॉर्मल कुछ नहीं है। यहाँ बात करेंगे तो यहाँ भी नॉर्मल एयरबैग की ब्रांडिंग है। यहाँ पर इसका माइक प्लेसमेंट है, अगर आप ब्लूटूथ पे बात करोगे माइक प्लेसमेंट यहाँ आ जाएगी। ये मिल जाएगा इसका हेलोजन बल्ब, ये मैनुअली देखने को मिलेगा इसका I R V M. Side से ये सारी चीज़ें आपको कुछ इस तरीके के देखने को मिलेंगी। यहाँ पर क्विड की ब्रांडिंग, एयरबैग की ब्रांडिंग। नीचे देखोगे तो भाई बहुत ज़्यादा डीप, ये एडवांस हुआ इसमें, इतना ज़्यादा डीप अंदर तक इसको कर दिया तो सामान काफ़ी आ जाएगा। ये अच्छी चीज़ यहाँ पर लगी। ये सारी चीज़ हो गई। यहाँ थाई सपोर्ट की बात करूँ, थाई सपोर्ट ठीक है, मेरे पास भी क्विड ही है भाई पुरानी वाली, तो इससे पहला फेस लिफ्ट, तो लंबे टूर पे सीटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होती आगे वाले के लिए। इसको करता हूँ एडजस्ट और पीछे बताता हूँ आपको स्पेस। तो ये आ गया भाई यहाँ। क्लच की बात करूँ तो भाई पहले वाले से क्लच काफ़ी लाइट हो चुका है, ब्रेक सेम वही है और पैडल भी वही है। तो इसका तो मैं खुद एक्सपीरियंस बता सकता हूँ क्या क्या इसमें चेंज हुआ है। क्लच काफ़ी लाइट हो चुका है, सिटी के हिसाब से अच्छा है। अब चलेंगे पीछे। ये पीछे वाला डोर सेम 90 डिग्री ओपनिंग के साथ पीछे आपको यहीं पर मिल जाते हैं पावर विंडो। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, ये पकड़ने के लिए जगह है। यहाँ मिल जाएगा आपको क्रोम का डोर हैंडल, बाकी स्पीकर इसमें मिलेंगे नहीं, स्पीकर दो ही मिलते हैं नीचे से ऊपर तक। यहाँ मिल जाएगी आपको इसकी सीट। सीट की बात करूँ, थाई सपोर्ट भाई बढ़ा दिया इन्होंने, तो सीट बदल रखी पीछे वाली। अंदर बैठ के बताता हूँ बाकी सारी चीज़ें। तो हम आगे अंदर भाई, नी रूम इतना मिलेगा तो हाँ भाई नी रूम इतना ही मिलता है इसमें। हमारी गाड़ी में पूरा चिपका हुआ तो उसमें इतना मिल जाता है, तो इसमें इतना है। थाई सपोर्ट की बात करोगे तो सीट लगी रही थी लेकिन थाई सपोर्ट उतना ही है अभी भी। लेग रूम अच्छा है, मतलब कंफर्टेबल सीट है भाई, ये मैं बोल सकता हूँ क्योंकि मैं इसमें बैठ के चलता भी हूँ। तो लंबे टूर पर मैं 200-300 किलोमीटर तक लॉन्ग गया हूँ तो प्रॉब्लम मुझे नहीं हुई। तो ये मैं बोल सकता हूँ एक्सपीरियंस मेरा है। हम्प उसमें भी इतना ही, इसमें भी इतना ही, सेम साइज़ का हम मिल जाएगा। चौड़ाई इतनी भाई, दो बंदे बैठ पाते, तीन नहीं बैठ पाते। अगर पतले पतले से हो तो तीन बैठ जाएंगे, वरना नहीं बैठ पाएंगे। फिक्स टाइप के डोर हैंडल है, ये वही पुराने वाले ही ने भी आज तक नहीं कंपनी ने बदला है। और ये सारी चीज़ें आपको यहीं मिल जाएंगी। अब चलते हैं बूट में और बूट स्पेस की बात करता हूँ। तो अब आगे भाई इसके बूट में, बूट में सबसे पहले आपको यहाँ पर पार्सल ट्रे मिल जाती है। इसको उठाएं तो एक बार इसे ऑन कर लेता हूँ। तो ये कर ली ऑन। तो ये है इसका बूट स्पेस, 279 लीटर की इसमें बूट स्पेस मिलती है भाई। मुझे तो पता नहीं कितनी मिलती थी, हमारी में तो सीएनजी रखी है। तो ये बूट स्पेस इसमें हमें मिलती थी। सी एट का टायर है नीचे और ये स्टील रिम। और सेक्शन की बात करूँ तो चौदह, हाँ भाई चौदह इंच का, तो मतलब सेम साइज़ का टायर कंपनी ने यहाँ दिया है। और हमारी में ये कवर था, इसमें हटा दिया। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाती हैं टू सेवेंटी नाइन के बूट के साथ। अब चलते हैं इसके हुड में।
और मैं बताता हूँ इसकी पावर फिगर्स आपको। तो भाई ये है इसका इंजन वन लीटर का, मैं इससे काफ़ी रूबरू हूँ। सिक्सटी सेवन बी एच पी की पावर और नाइन्टी वन न्यूटन मीटर का टॉर्क, हज़ार सीसी का तीन सिलेंडर का इंजन है ये। इंजन गाड़ी इसमें आता नहीं। बाकी ये कुछ इस तरीके के हैं। भाई features की बात करूँ, A B S, E B D, E S P, electronic stability program, hill hold control, descent control इस वाले मॉडल में हमें देखने को मिल जाते हैं। साथ में T P M S company ने इसमें ऐड कर दिया है। तो सबसे छोटे हैचबैक सेगमेंट में ये गाड़ी है जो टी पी एम एस लेके आती है सिर्फ। ऊपर बात करेंगे, कवरिंग यहाँ पर दी है और ये पाइप सदियों पुरानी है, इसको तो मैं अच्छी तरह जानता हूँ। बाकी जो डी आर एल में बता रहा था वो कुछ इस तरीके के इसके दिखते हैं, तो काफ़ी एक एस यू वी स्टांस इसमें मिल जाता है। सिंगल वाइपर इसको भी आज तक नहीं चेंज किया कंपनी ने। तो भाई ये है Renault Kwid और डी आर एल के बाद ये कुछ इस तरीके की दिखती है। इसकी पूरी वीडियो जैसे कि मैंने आपको दिखा दी, तो आपको बताओ कैसी लगी। मैंने थोड़ा बहुत कंपैरिजन बताया क्योंकि मैं भी इस कार को ही चलाता हूँ, तो आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके का इसमें सीन है। हाँ, अगर आपको ये क्लाइंबर मॉडल अब अच्छा लगा हो, जैसे नए नए अपडेट आए हैं, टी पी एम एस भी जुड़ गया, खरीदना चाहते हो, शोरूम की डिटेल सारी डिस्क्रिप्शन में है, नंबर के साथ जाओ और गाड़ी खरीदो, कोई दिक्कत नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। ऐसी ऐसी वीडियो लगातार आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.